Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं शेफ़ मिनी और The indianaromakitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ मेरी कोशिश रहती है कि मैं हर रेसिपी इतनी इजी लेकर आऊँ ना कि घर के इंग्रेडिएंट से आप उसको फटाफट बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल का बना लें। तो अगर आप इसी टाइप की रेसिपीज चाहते हैं जो बहुत इजीली बन जाए और झटपट बन जाए तो बिल्कुल सही जगह है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबा लीजिए। चलिए किचन में। आलू बैंगन की सूखी सब्ज़ी तो आपने बहुत बनाई होगी, आज हम बना लेते हैं मसाले वाली आलू बैंगन की सब्ज़ी। बहुत अच्छी रेसिपी है, बहुत इजी रेसिपी है। एक बार आप बनाएंगे तो आपको मज़ा आने वाला है। एक बार मेरे साथ चलिए किचन में इसको बना लीजिए। ये देखिए, यहाँ मैंने बैगन लिए हैं और मैंने दो बैगन लिए हैं। मेरे बैगन एक किलो के करीब है। आप में से किस किस ने सुना है कि बैगन को बेगुण भी कहा जाता है? क्योंकि कहा जाता है कि इसके अंदर कोई गुण नहीं होता, बट इसमें टेस्ट तो होता है और इसी वजह से सब लोगों को बहुत पसंद आती है। तो चलिए, मैंने बैगन ले लिया है और इसको मैं काटूंगी वेजेस में, और वेजेस में काट के इसको रखूँगी। उससे क्या होगा कि हमारे को जो बैगन की सब्ज़ी बनानी है उसके अंदर थोड़े से बड़े-बड़े पीसेस चाहिए, क्योंकि हम बैगन को फ्राई करेंगे और बैगन बहुत जल्दी गल जाता है। तो अगर हमने इसके पतले पीस किए ना तो फिर हमारे को मज़ा नहीं आने वाला है। चलिए, बैगन को मैंने लंबे लंबे वेजेस में काटा। अब इनको तीन हिस्सों में काट लूँगी, तब भी मेरे पीसेस अच्छे बड़े रहेंगे। ऐसे करके मैं सारे बैगन को काट लेती हूँ। और ये देखिए, मेरा सारा बैगन कट के बिल्कुल तैयार है। अब अगर हम बैगन को काट के ऐसे ही छोड़ देंगे ना तो बैगन बहुत जल्दी काला पड़ जाएगा। तो इसलिए हमने एक बाउल लिया, उसमें डाला पानी और अब उसके अंदर एक चम्मच नमक डाल के हम बैगन को थोड़ी देर के लिए भिगा देंगे। और तब तक हम क्या करेंगे, अपने आलू छील लेंगे। अच्छा, कुछ लोग बैगन को ना छील के भी बनाते हैं, छिलका छील के भी बनाते हैं। आप छील के भी बना सकते हैं और जैसे मैंने छिलके के साथ बनाया आप इस तरीके से भी बना सकते हैं। दोनों तरीके से हम अपने बैंगनों को भिगा सकते हैं, आ, सॉरी बना सकते हैं। तो यहाँ मेरे पास एक किलो से थोड़ा सा ज़्यादा बैगन था, तो मैंने 600 ग्राम के करीब आलू ले लिए हैं। वैसे तो आप अपने हिसाब से आलू कम ज़्यादा या बैगन कम ज़्यादा कर सकते हैं, बट मैंने एक किलो समझ लीजिए कि बैगन है तो आधा पौना किलो के करीब मैंने आलू ले लिया है। और आलू को देखिए छीलने का तरीका बिल्कुल अच्छे से पीलर से छील लेंगे। और आपने कई बार देखा होगा कि आलू जो है साफ़ नहीं होता, उसके ऊपर छेक छेक लग रहे थे छीलने के बाद भी, तो उसका ध्यान रखिए और बहुत अच्छे से आलू को बिल्कुल साफ़ कर लीजिए, नहीं तो जब हम उसे काटते हैं ना तो सब्ज़ी अच्छी नहीं लगती है। और ये देखिए, मैंने दोनों आलू को बिल्कुल क्लीन कर लिया है, कितने अच्छे साफ़ दिख रहे हैं। और अब हम इनको वेजीज के अंदर काट लेंगे।
और यहाँ आप देख सकते हैं कि आलू हमारे कट गए तो इसको भी हम क्या करेंगे, बिल्कुल नमक के पानी में भिगा कर रख देंगे, जो कि हमारे आलू काले ना पड़ें। और यहाँ एक पैन ले लेंगे और पैन के अंदर डाल देंगे हम सरसों का तेल, जो मैं हमेशा पका के अपने पास रखती हूँ। और बहुत ध्यान से हम इसके अंदर कटे हुए आलू डाल देंगे और उनको फ्राई कर देंगे। ये देखिए तेल बहुत ज़्यादा गर्म है और कड़क रहा है, तो इस चीज़ का ध्यान रखें कि आप जल ना जाएं, थोड़ा दूर रहकर अपने इनको डालें आलूओं को। और देखिए पाँच से सात मिनट में आपके आलू कितने गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे। आलू फ्राई करने का फ़ायदा क्या है, एक तो हमारे आलूओं के अंदर जो है एक आउटर कवर आ जाएगी जो एक्स्ट्रा आलूओं को जो क्या करेगी, गलने नहीं देगी। और सेकेंडली क्या होगा, हमारी सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनेगी। और अब उसी तेल के अंदर हम डाल देते हैं सारे बैगन और उनको भी झटझट से फ्राई कर लेंगे। तो बैगन को फ्राई करने में भी हमारे को पाँच से सात मिनट लगेंगे और हमारे जो बैगन हैं वो बहुत बढ़िया से फ्राई हो जाएंगे। और क्या होगा कि जो हमारी सब्ज़ी है उसका टेस्ट ही बदल जाएगा। आप चाहें तो बिना फ्राई किए भी सब्ज़ी को बना सकते हैं, पर फ्राई करने से क्या होता है कि बैगन ना गर्म होता है। कई बार लोग कहते हैं कि जब बैगन खाते हैं तो हमारी जीभ छनने छिलने लगती है या खुजली हो जाती है। तो आप ऐसे फ्राई करके बनाइए तो बिल्कुल भी आपको इस चीज़ से दो चार नहीं होना पड़ेगा। और ये देखिए अब उसी पैन के अंदर मैंने थोड़ा सा तेल और डाला है और डाल दिया है इसके अंदर थोड़ा सा ज़ीरा। ज़ीरा जब कड़कने लगेगा तो हम इसके अंदर फिर आगे का प्रोसेस करेंगे। हम यहाँ पर डाल रहे हैं कटी हुई चॉप प्याज। तो आप चाहें तो मसाला चॉप प्याज और टमाटो प्यूरी के साथ भी बना सकते हैं। मैंने सिर्फ आपको दिखाने के लिए यहाँ थोड़ी सी प्याज डाली है कि आप चॉप प्याज के साथ या किसी भी प्याज के साथ भी मसाला बना सकते हैं। मैं इसको बना रही हूँ, हमारे पास बन रहता है हमेशा चॉप्ड मसाला। चॉप्ड मसाला मैं कैसे बनाती हूँ, प्याज, अदरक और लहसुन को भून लेती हूँ और उसमें हल्दी, नमक, मिर्च डाल देती हूँ, धनिया नहीं डालती। तो मेरा हमेशा रेडीमेड मसाला रहता है और जब भी मुझे कोई सब्ज़ी बनानी होती है मैं बस झट से पैन लेती हूँ, उसमें थोड़ा ऑयल डालती हूँ, थोड़े मसाले डालती हूँ अपने हिसाब से, जिंजर गार्लिक पेस्ट डालती हूँ और प्याज का जो मसाला भून के रखा होता है वो डाल देती हूँ। तो इतनी जल्दी हमारी सब्ज़ी बन जाती है ना कि मैं आपको क्या बताऊँ। अगर आपको चॉप्ड मसाले की रेसिपी देखनी है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइए, तो मैं आपको ये बनाकर भी दिखा दूँगी। इससे ना लाइफ बहुत इजी हो जाती है कि आप चाहें कहीं से थक कर आएँ या कुछ भी हो, आपको क्या है कि फ़टाफट मसाला निकालो और सब्ज़ी बना ली। तो यहाँ देखिए हमारा भी मसाला भुनने लगा है, मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया था साथ में और अब मैं डाल रही हूँ इसके अंदर लाल मिर्च। तो यहाँ मैंने कश्मीरी मिर्च का यूज़ किया है, आप देगी मिर्च भी ले सकते हैं या आप स्पाइसी मिर्च का भी यूज़ कर सकते हैं। और डाल दिया मैंने आधा चम्मच के करीब हल्दी। नमक अपने टेस्ट के हिसाब से डालिए, नमक मैंने पानी में भी डाला था, आलू में भी।
और बैगन में भी। और यहाँ डाला है हमने तीन चम्मच धनिया। धनिया क्या करता है, एक अच्छा सा गाढ़ापन देता है तो यहाँ तीन चम्मच मैं धनिया डाल दूँगी और इसके अंदर अच्छे से हम डाल देंगे पानी और इसे मिक्स करेंगे। तो अभी पहले इसको मिक्स कर लेते हैं और देखिए पानी डालकर इसको भूनना ज़रूरी है। उससे क्या होगा कि जितने भी हमारे मसाले हैं ना, उनका कच्चापन निकल जाएगा। तो अपने हिसाब से थोड़ा सा पानी इसमें डाल दीजिए और इसको थोड़ी देर के लिए भुनने दीजिए। और आपका मसाला भुनता है कैसे है? जब आपको ये पता लग जाए कि ऊपर ऊपर तेल आ गया है, इसका मतलब हमारा मसाला जो है वो बन के बिल्कुल तैयार हो गया है। तो ये देखिए हमारा मसाला कितने अच्छे से बन के तैयार हो गया और खुशबू तो इतनी लाजवाब आ रही है ना किचन में कि मैं आपको बता नहीं सकती। अब मैं डाल दूँगी यहाँ टोमेटो प्यूरी। तो यहाँ मैंने एक कप भर के टोमेटो प्यूरी डाला है। आ, ये मैंने रेडीमेड टोमेटो प्यूरी डाला है। अगर आप चाहें तो आपके पास घर में टमाटर होते हैं तो टमाटर लीजिए, मिक्सी में पीस दीजिए तीन, दो से तीन टमाटर और उनको डाल दीजिए। तो ये देखिए इसको भी हम भून लेंगे और भूनने का वही तरीका है कि जब आपका तेल ऊपर आ जाए तो समझ लीजिए आपकी टोमेटो प्यूरी भी परफेक्ट बन गई है। और ये देखिए कितनी अच्छे से भुन के तैयार हो गई है, ऑयल ऊपर दिख रहा है। तो अब हम डाल देंगे इसके अंदर अपने फ्राइड आलू। आलू मैं पहले क्यों डाल रही हूँ कि अगर बाई चांस आलू में कोई सी भी कसर होगी, थोड़ी सी भी कसर होगी तो वो क्या होगा, अच्छे से इसके अंदर पक जाएंगे। तो दो चार मिनट इसको चला के हम इसके अंदर डाल देंगे पानी। पानी डाल के हम इसको पाँच मिनट के लिए ढक देंगे तो आलू की जितनी भी कसर होगी ना वो ख़त्म हो जाएगी। और पाँच मिनट से सात मिनट में आपको चेक करना पड़ेगा आपके आलू बिल्कुल परफेक्टली गल के तैयार हो। तो देखिए यहाँ पाँच मिनट हो चुके हैं हमें आलूओं को ढके हुए और इसको हम खोल कर देख लेते हैं कि हमारे आलू का क्या हाल है। और ये देखिए कितने बढ़िया से आलू गल गए। अब हम इसके अंदर डालेंगे जो फ्राई किए वाले बैगन थे वो। हम चाहते तो इकट्ठे भी डाल देते, पर बैगन ज़्यादा अगर गलेंगे ना तो क्या होगा, ओवर कुक होंगे तो वो घुल जाएंगे। तो यहाँ सिर्फ दो से चार मिनट के लिए इसको ढकिए और ये देखिए क्या परफेक्टली आपकी सब्जी गल के बन के तैयार हो गई है और कितनी टेम्पटिंग लग रही है। इस पे डाल दीजिए कसूरी मेथी, थोड़ा सा धनिया डाल देंगे, रंगत ही बदल जाती है। और साथ में डाल देंगे जिंजर जूलियंस। और देखिए क्या मज़ा आ रहा है, यहाँ चारों तरफ इतनी बढ़िया खुशबू आ रही है ना कि मेरी टेबल के चारों तरफ लोग खड़े हुए हैं और ये वेट कर रहे हैं कि कब ये ख़त्म हो, रेसिपी कंप्लीट हो और वो टेस्ट करें। तो मुझे तो बड़ा मज़ा आ रहा है इसको बनाने में और इसकी खुशबू का तो जवाब ही नहीं। अगर आप लोगों को भी रेसिपी पसंद आ गई है तो प्लीज़ इसे बना कर देखें, फ्रेंड्स और फैमिली को टेस्ट कराएं। और अगर उनको भी पसंद आ जाए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कर लें, शेयर कर लें और सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ज़रूर दबा दें जो कि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। और मेरा एक और चैनल है इंडियन माइन कनाडा, वो हमारा व्लॉग चैनल है, उसको भी सब्सक्राइब करें और इंस्टाग्राम के ऊपर भी हमारे को फॉलो करें chef dot Mini dot Srivastava. Thank you so much for watching. God bless you all.